पंजाब स्टेट टीचर एलिजिबिल्टी टेस्ट पीस्ट एटे रहेगी जो में डेट्स हां फीस है टेस्ट दी परंदी ते उस तो बाद जो में अधर से लेबर से उधे बारी डिसक्स करांगे बहुत चोटी जी वीडियो होएगी सुत्याना सुनना तब में डेट्स के ड और नमंबर ऑनलाइन वेर्वियां दी सोथ जे तुसे कोई गलती कार दिन दे हो कोई गलती ना कुछ थोड़तों को यह हो जा जो कॉलम फिल हो जाना जो तुसी नहीं सई किता तो तुसी ठीक कर सकते हो पांच गयारा तो लेके आठ गयारा तिकर यह त्यान रखना है रोल सब्सक्राइब ऑनलाइन मिलंगे अठारा नमंबर रों देन पीए स्ट्रेड़ी प्रिख्या है वो होगी एक दिसंबर नादी नारी रिजल्ट टी जो टेंडिटीव मतलब डेट देते हैं पूरी उमीद है कि एक जन्वीनों दोजर पच्चिन रिजल्ट आजेगा प्रफेशनल क्वालिफिकेशन कीती होगे अकॉर्डिंग टू एक वालिफिकेशन हों देबचे जिने ने पेपर वन देना है उना देली एलिमेंटरी टीचर टेनिंग कोर्स कीता होना चाहिए या जो भी कि टीचर ट्रेनिंग छोटी वचे नूँ ग्लासीज नूँ ब्लांदे लही अकॉर्डिंग टू एन्सीटी ही रिकमेंड़िड हो कीता होना चाहिए या देन उस्तो बाद है एन्सीटी दी नोटिफिकेशन देविच क्लियर काट लिख है कि जो टीचर एड़िकेशन कोर्स जी को गुना इसकीते गया है और आर्सीटी देकेश देविच ओ सारे इदेविच अलेजिवल मने जान भी टीटी पेपर इस टेकन बादेपार्टमेंट एस पर दा गाइडलेंस ओ एन्सीटी ए नेक्स्ट है सब्जेक्ट बड़े एड किते हैं जी देविच ओसी त्यार न धäreक्ट ऑदे वर्डू वरे टीचर उर्दू देलाए थैन फिसेल एडू कीशनल वाले टीचर फिसेल वाले पीजिश देले नि फांब साथ अलेड़ी को देली ख और शेल अन्यास आपाद है मूजरी आच। लिली मूजरी in श्रिक्टा अचुकिया कि एंस्टी एडरे लिमिट कोई भी नहीं है कोई लिमिट नहीं किसी भी एज लिमिट अजो है जो स्टुजेंट है वह एप्लाइ कर सकते हैं टी यह दोजार चोवी दिया में फीस स्ट्रक्टर है जर्नल के डगरी ते ओभी सी दे लई सिर्फ पहला पेपर देना है था हजार पी यह पेपर पीस है और केटेगरी स्टुडेंट से लिए पेपर वान दे लिए पांसो पेपर टू दे लिए पांसो ते दोनों भी पर देने है था हजार पीस है एक सर्विसमें लिए कोई भी फीस नहीं है सिर्फ पंजाब दे एक सर्विसमें लिए नहीं है पर बार पंजाब तो बार ल ओक्स देखोछी आडिडेट जो है ऊपनी कि प्रवारे इस्टे अरे जो करना पाएगा आपनी इमेल आइडी ते मुबाइल नबर लगा के सब्सक्राइब रहीडान पर दोया है यह इस तोवल करिके पोगे आपनी ही इमेल आइडी बनारो वह दो हो देओ अपना ही फोन text message आए होताई किसे वींभिच हमीशा text message आदे हैं जोदो भी कोई text message आए तो तुछ आप कर सको तίο समझा कोज़ी problem है तह ता तो mail वी तो आएगी ताइम टू टाइम आदिए तो घ्कलिर होसके नेक्स से खो इज़े विच मेंन है अपने डिटील्स फोटो सिगनेचर अकैडमिक डिटील्स मतल्ड जो भी तुसी क्वालिफिकेशन खीती हुई है एटीटी है जो भी तुसी ओदे गॉडिंग परने त्यानल परने टेस्टेशन परनी है तो प्रिव्यू मिलेगा देखन ली फिर उस तो बाद फीस परी जाएगी तो डिटेशन उसी बहुत त्यानल अपनी मैट्रिक 10 टे प्लस टुदी जो डिएम सी है तो मैच कर लेने तो फादर्स नीम मदर्स नीम मैच कर लेने तो दैन नेक्स्ट है केरे मस्ट किव इस ओन इमेल आइडी जो अल्रडी दस चो कियां सिर्फ एक ही कैटेगरी देविच एपलाई कर सकता है जे एक कैटेडेट ने दोनों वेपर से एपलाई किता है सब्जेक्ट पूरी होनी चाहिए एपलिकेशन फॉर्म फॉर पेपर इस कंप्लीट ओंली अफ्र सक्सेसफुल पीपेमेंट और गिवन बेपर जिनने तिकर दुसी फीपेमेंट नी करोगे तो अधिस सक्सेसफुल फीपेमेंट तो पूरा नहीं पर आजाएगा इमें गला है ते सब तो इंपोर्टन काल की पेपर किस लेंगवाज देविच होएगा इट विल बी बाइलिंग्वेल दो लेंगविच होएगा तो जैन दे वैलिटी पी एस्टी एटी क्वालिफाइंग सर्टीकेट पर अपॉर्टमेंट विल बी फॉर लाइफ टाइम पॉर आल कैटेगरीज बत दो जिरने पर्स्ट येर कंप्लीट कर लिया है तो ओ भी अप्लाई कर सकते हैं होन बहुत इंपॉर्टन इंस्टॉक्शन से बच्चे आंदे ले की पेपर दे लिया आओगे तक की की लेके आना है ते की की तुसी एड्मिट कार्ट पोटोस लेके जानी है तो ए तुसी मतलब साइकोलजी जो तुसी पढ़ते हो अपनी एट देविच या भी अडेविच ओ सब्जेक्ट एड्युकेशनल साइकोलजी चाइल्ड डेवेल्पेंट एंड पेड़ागोजी 30 मार्स दी होएगी ती कोश्चन होनगे 30 MC के उससे एक नमबर दा एक कोश्चन होएगा त 30 30 मार्स से होनगे देन मेठेमेटिक से स्टुद्ट इस पोर पेपर 1 मैठेमेटिक होएगा 30 मार्स सा ए इविएस एंवरोमेंटल स्थथरी जोंगे 30 मार्स सा टोटल पेपर हो जेगा 150 मार्स सा ते 150 ही कोश्चन होनगे तो कोशें विली सेट इन पीएस टी टी टू पेपर टू दे विच किड़े किड़े होंगे एक ब्रेक है बहुत त्यानल देखने हैं बच्चे बहुत कंप्यूस हुंदे हैं चायल पेड़ागोजी ड्वेल्प्मेंट पेड़ागोजी इस इस कंपल्स्ट्री काफी से लेबल या भी यह दोरान पड़ेगा 30 मांक सा होएगा 30 mcqs होंगे mcqs मतलब multiple choice questions then language one compulsory 30 marks language compulsory 30 marks then mathematics the science teacher दे ले math mathematics the science question आंगे 60 mcq of one mark each ठीक है math science दे 60 सवाल आंगे 60 number दे पर जड़े sst दे teacher आंगे 60 number दे एक मार्क दे एक होएगा आट एंड ग्राफ्ट नो आट एंड ग्राफ्ट दे सब्जेक्ट चूज़ करने ज़र तुसी फॉर्म फिल करोगे ज़र तुसी फॉर्म फिल करोगे तो सब्जेक्ट बहुत त्यानल चूज़ करने हैं क्योंकि थोड़ा पेपर टू उसे according ही आएगा फिजिकल एजुकेशन टीचर को फिजिकल एजुकेशन दे आंगे मुजिक लिए उसे चुझाब़ एगा उर्दू लिए उर्दु लिए उर्दु लिए अनगे दी अगे म्यूजिक लिए जिस्क्रीट लिए उसे लिए व्ध्रीवज़ एगा आएगा पर एक्जाम्बल इंग्रिश दा टीचर होना नो के लास दे पढ़ना पाएगा एसस्टी फाइन नेक्स दिखिए स्ट्रक्चर की रहेगा स्ट्रक्चर कॉंटेंडा की रहेगा पी एस टीटी दा ओल कोशन इन पी एस टैट ए जो टैट दे पेपर है आएए में सी क्यों से जो मिल्टिबल फॉइस कोश्चिंज ए एक नंबर दे होनगे विट फॉर और डिव्ट शार ओधी ऑप्शन होनगे आ ए बी सी डी डी तेर विल बी नो नेगिटिव मार्किंग कोई भी नेगिटिव मार्किंग नहीं होएगी पेपर टू पेपर टू प और persons who intends to be teacher of 1 to 5 प्राइबरी टीचर बना चांदे है तो मिनिमूम कॉलिफिकेशन पूरी कर दे हूं पेपर 2 उनना दे लही है जिनाने बेट किरती हुए है तो 6 to 8 तक बेटीचर बनना चांदे है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर जिनानों उसे TGTV कह दिनने है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर इनाने बेट किती हुनी जरूरी है हाओएवर जो टीचर बनना चांदे है दोनों लेवल से उनना में पहला ते दूज़ा पेपर दोना ने क्लियर करने है इसलही दे हाव टू अपियर फर बोथ एक्जाम्स ता पेपर वन दी जो प्राइमरी स्टेज लही है उद्धी डियूरीशन होएगी टारीक गंटे टू एंड हाफ आर फाइंड टू एंड हाफ आर सॉरी एंसी यह वन फिप्टी मार्क से यह तोन में अल्यदी दस चुकी है ता नेचर एंड स्टेंडर्ड इनने दस है कि उस लेवल दा ही होएगा जिस लेवल दी क्रोन ने बच्छा नों पढ़ान है तो टेस्ट अप आइ जे तीन नमबरी थोनू लेंग्वेज आनी है थर्टी मार्क सी लेंग्वेज दा काना है तो ओदे विच्छों जेल यह 40 तू 50 परसेंट है 30 मार्क सा 40 परसेंट की नमान क्या 12 कोश्चन जो है थोनू 12 कोश्चन या 50 परसेंट तुसी कार लो एदे विचो 15 कोश्चन थोड़े एदे विचो पैड़ागोजी ती होनगे means how you will teach that particular subject how you will teach sorry how you will teach that particular subject ओदे विचो होनगे situations जितने होनगे की एद्दा होएगा ता के में करोगे जी इस्ट्री के ना क्लास्ट होएगा ता किस ना टीच करोगे then test items of mathematics and environmental studies will focus on the concepts problem solving मतलब कोई problem दसी होएगे तो इननू solve कि में करोगे then pedagogical understanding मतलब कि में पढ़ाओगे उस चीजनू in both the subject areas pedagogical understanding would cover 25 to 30 percent of the items मतलब तेर ओही गल जे तुसी थानू आनी है 30 30 marks दे mathematics sorry here 30 30 marks दे आने हैं तो इनने की के कि 25 to 35 30 percent मतलब साथन नंबर दे आने हैं math and science उसा 3 percent मतलब 18 तो भी question दूसी लगा के चलो थानू pedagogy दे ही आनगे look means बहुत easy level हुंद है थानू situations आनगे तुसी being a teacher सोचना है कि मैं इस हलात दे विच मैं की करांगी या की करांगा clear तुसी जदा दिलनल चलना है पूरे माइड ना सोचना भी की करोगे तुसी ओस situation दे विच next the questions in the test for paper 1 will be based on the topics prescribed in the syllabus 1 to 5 but difficulty standard जो होगा उस secondary stage तक दा होगा clear इसलिए उत्यानल thoroughly पढ़ना है EBS भी thoroughly पढ़ना है तुसी भी ये दे विच करके आये होगे 10 तक भी EBS पढ़ी है तो नो thoroughly study करो 6 to 10 तक दे सारिया मुख से उठालो environmental studies sst दिया सब questions दे विचों आंग दे बच्छे next paper 2 for class 7 to 8 elementary stage इदे विच भी same है two and half hour fine ता इदे विच clear है pedagogy psychological child development है psychology आएगी educational psychology 30 marks दी pedagogy भी आएगी language one Punjabi रहेगी language to English ते math science ले math science student ले math ते science दा आएगा ते बाकिया लही अलगलब subject prescribed है वो तो नो पहला ही 10 चुकी है clear the same ohi pattern है 25 to 30 percent questions 45 to same ohi pattern है बचे this is the syllabus I will discuss in the next video kindly tell me in the comment box की समझ आया जो भी तो नो Punjab stage teacher eligibility test आसली समझ जाया है बिठा ता apply करो and grab the job job slow as तोने as possible तो अपनी मेनत करो thank you god bless you please subscribe the channel if you are not subscribed so that in future जो भी वीडियोस अप्लोड कर दिया हमों मिल जान एसी ही चैनल थे भी एक first year second year finally English compulsory दा जो काफी content में upload कर चुकी है इस तो इलावा composition part चठी पतर की में लिगने how to write formal letter how to write informal letter how to write email how to write report इस सब कुछ upload कर चुकी है communication जो की important part होंदे थो decompetitive exam दा ओधना related भी सारा content upload किता हुए है तो उसी check कर सकते हूँ जो बचे fanatic sponge interested है ओभी side by side upload हो रही है तो उसी देख सकते हूँ playlist बनी हुई है thank you god bless you thank you